Hello everyone, welcome to AnubhaSTUDYFacts. तो गाइज हम लोग आज सोशलाइजेशन के बारे में बात करेंगे। सोशलाइजेशन का हमने जो टॉपिक है वो कल स्टार्ट कर दिया था। ऑलमोस्ट थर्टी क्वेश्चंस हम लोग कल डिस्कस कर चुके थे। आज हम आगे के क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं। Child Development एंड पेडागॉजी के क्वेश्चंस को हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं। MPTET से पहले फाइव थाउजेंड क्वेश्चंस की ये जो सीरीज है ये आपको कंप्लीट कराने की बात मैंने कही है। तो गाइस आज आप लोगों के लिए एक छोटी सी इंफॉर्मेशन। आप लोग हमेशा कहते हो ना कि मैम कौन सी टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लें, और मेरा भी हमेशा से ये रहता था कि जो बहुत रीजनेबल और अफोर्डेबल प्राइस में हो वो टेस्ट सीरीज अगर आपको मिले तो ज्यादा बेटर रहेगा। तो मुझे एक ऐसी टेस्ट सीरीज मिली है, ये आप सामने देख सकते हैं। परीक्षा ऐप आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, और जो भी इसका प्राइस है सीधा आपको बिल्कुल फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट में मिलेगा। आप अनुभा फिफ्टी अगर कूपन कोड यूज करते हैं तो। इससे क्या है, टेस्ट सीरीज का जो फायदा मैं आपको हमेशा हर वीडियो में बताती हूँ अपनी, जब भी हम स्ट्रेटेजी वाली वीडियो शेयर करते हैं, कि उससे क्या है आपको अपना एनालिसिस लगेगा कि आप कैसे कहाँ पर स्टैंड कर रहे हो, कौन से टॉपिक्स आपके वीक हैं, और जो लोग और भी एग्जाम्स दे रहे हैं उनके कंपैरिजन में आप कहाँ स्टैंड कर रहे हो, क्या रैंक आ रही है, कौन से क्वेश्चंस गलत हो रहे हैं। तो ये जो टेस्ट सीरीज है बहुत अफोर्डेबल प्राइस में है, रीजनेबल प्राइस में है, आप लोग इसको परचेस कर सकते हो। और एक चीज और है, इसमें आप जैसे ही कूपन कोड यूज करेंगे ना तो आपको फिफ्टी परसेंट का सीधा डिस्काउंट मिल जाएगा। लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी आपको। मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे भी शेयर कर दूंगी और इंस्टाग्राम पे भी शेयर कर दूंगी। आप लोग जहां पर भी एक्टिव रहते हैं वहां से आप उस लिंक को क्लिक करेंगे तो आपको सब कुछ मिल जाएगा। और फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम आती है, आप लोग को समझ नहीं आता है, तो आप कमेंट्स कर सकते हैं या फिर टेलीग्राम पर पूछ सकते हैं। तो फिर आज का सेशन हम शुरू करते हैं। कल हम लोगों ने थर्टी क्वेश्चंस को डिस्कस कर लिया था। आज हम थर्टी वन मतलब आज के लिए हमारा पहला क्वेश्चन है, शिक्षार्थियों को सबसे कम प्रतिबंधित विद्यालय वातावरण में रखने के माध्यम से विद्यालय। अब ऐसा क्या करें तो लड़कियों लड़कियों और अलाभान्वित वर्गों के लिए शैक्षिक अवसरों को समान करता है। तो केवल अगर आप एक जेंडर की तरफ झुकते हैं तो वो जेंडर बायस कहलाता है, ध्यान रखना। वंचित वर्ग के बच्चों के जीवन को सामान्य करता है जो इन बच्चों के समुदाय और अभिभावकों के साथ विद्यालय के संबंध को बढ़ा रहा है, ऐसा तो कुछ नहीं है। विज्ञान मेला और प्रश्नोत्तरी जैसी गतिविधियों में अलाभान्वित वर्ग के बच्चों को भागीदार बनाना, तो केवल विज्ञान मेला और प्रश्नोत्तरी जैसी गतिविधियों में अगर बच्चा भागीदारी ता निभा भी रहा है तो इससे कोई बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा।
डी है दूसरे बच्चे को संवेदनशील बनाना ताकि जो अलाभान्वित बच्चे हैं वो आ, उनको ना और ज्यादा सप्रेस ना किया जाए। एक तो वो पहले से ही अलाभान्वित हैं, ठीक, अगर उसके बाद दूसरे बच्चों द्वारा उनको और सप्रेस कर दिया, उनको और नीचा दिखा दिया, तो फिर बेचारे उनमें क्या रह जाएगा। तो इसमें ये बताया गया है कि अलाभान्वित बच्चों को दबाएं नहीं, उन्हें नीचा ना दिखाएं। तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, कक्षा में वास्तविक सांसारिक समस्याओं से जटिल परियोजनाओं पर कार्य करते हुए अध्यापक व छात्र एक दूसरे के अनुभवों से परस्पर ग्रहण करते हैं। तो क्या अध्यापक केंद्रित, सामाजिक रचनात्मक, पारंपरिक या फिर रचनात्मक? तो सामाजिक रचनात्मक, एक दूसरे से बात आ रही ना, सोसाइटी, सोशल, ये सब किस लिए हम बात करते हैं, सामाजिक रचनात्मक इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। और आप लोग आजकल बहुत अच्छे से एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहे हैं, आयुषी जी, पवन जी, दिव्या जी, आनंद जी, बहुत से ऐसे लोग हैं, रानू जी, जो आप लोग एक्टिव पार्टिसिपेट करते हैं, पर डे सेशंस देखते हैं। नेहा जी, आप सभी लोगों को बिल्कुल बहुत ही अच्छे से ऐसी ही तैयारी करते रहनी है। कोई भी सेशन हो, आप कहीं का भी देख रहे हो, बस एक्टिवली पार्टिसिपेट करो, पर डे उस सेशन को देखो, अच्छे से अपने आप को एनालिसिस करने के लिए मैंने आपको टेस्ट सीरीज बता ही दी है। टेस्ट सीरीज से मैं हमेशा ये कहती हूँ बहुत फायदा रहता है, उससे आप अपने आप को एनालिसिस कर सकते हो और जो भी मार्क्स आ रहे हैं, जिस भी टॉपिक में अगर कमी रह रही है तो वो आपको पता चलता रहता है। फिर है समाजीकरण के संदर्भ में विद्यालयों के पास प्राय एक प्रक्षेत्र पाठ्यचर्या विद्यमान रहती है जिसमें निहित है परिवार के माध्यम से विद्यार्थियों का समझौतापूर्ण। तो समझौता थोड़ी ना किसी भी चीज का सॉल्यूशन होता है, मतलब हर जगह नेगोशिएट करना ये सब तो नहीं होता, वो भी स्टूडेंट्स के द्वारा तो बिल्कुल भी नहीं। फिर है मूल्यों व अभिवृत्तियों का शिक्षण एवं आकलन, ऐसा भी नहीं है। फिर है बलात्मक अधिगम चिंतन, मतलब जो होता है ना, जो बिल्कुल छोटे बच्चे होते हैं उनके द्वारा जो लर्निंग होती है, या फिर चिंतन, समकक्षीय साथी, अध्यापक मतलब जो आपके पीयर्स होते हैं, समकक्षीय होना चाहिए, अध्यापक के अनुकूलित द्वारा विशेष रूप से अपनाया जाने वाला व्यवहार, या फिर अंतःक्रिया व सामग्री द्वारा विद्यालय में प्रस्तुत किए जाने वाले सामाजिक भूमिकाओं से संबंध अनौपचारिक संकेत। तो यहाँ पर डी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। आप लोग अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है ना तो आप लोग यहाँ पे एक्सप्लेनेशन भी पढ़ सकते हो। अगर आपको लगता है कि आपको एक्सप्लेनेशन पढ़ना है तो इसका ना आ, मैं कोशिश कर सकती हूँ कि आप लोगों को पीडीएफ तो प्रोवाइड नहीं हो पाएगा, बट हाँ जो भी आपको क्वेश्चन लगता है तो उसका मैं आपको पिक क्लिक करके या फोटो क्लिक करके टेलीग्राम पर शेयर कर दिया करूंगी।
जैसे लगा कि हाँ बहुत से लोग उसी क्वेश्चन में प्रॉब्लम आ, आ रही है बच्चों को, तो मैं उसका फोटो क्लिक करके आपको टेलीग्राम पर शेयर कर दिया करूंगी। देखिए मैं पूरी कोशिश यही करती हूँ कि आप लोगों की सहायता कर पाऊँ, जितना मुझसे हो सकता है उतनी तो आपकी सहायता कर पाऊँ। अब बहुत से लोग इसका पीडीएफ मांगते हैं, चूंकि ये बुक है तो अब इसका पीडीएफ तो नहीं हो सकता है, लेकिन हाँ एक चीज मुझे ठीक लगी कि कोई भी क्वेश्चन है जिस पर ज्यादा लोगों का रहा कि हाँ ये क्वेश्चन या ये जो टॉपिक है इसमें सारे बच्चों को प्रॉब्लम आ रही है, तो वहां पर मैं उस पूरे क्वेश्चन का या जिस क्वेश्चन उस पेज पर है तो उसका पूरा फोटो भेज दिया करूंगी, तो आप लोगों को समझने में, क्योंकि इसमें क्या पूरे एक्सप्लेनेशन दिए ना, तो आप लोग को समझने में हेल्प मिलेगी। और सेशन पसंद आ रहा है तो आप ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए जिस भी सोशल मीडिया हैंडल्स पर आप लोग जुड़े हैं। आज के टाइम पे सभी ऑलमोस्ट हर जगह ही एक्टिव रहते हैं, तो मेरा ये कहना है कि भाई आप लोग अपने अपने अकाउंट्स पर आ, शेयर करेंगे तो और भी ज्यादा लोग जुड़ पाएंगे हमसे। तो बस यही है कि आप लोग शेयर करते रहिए। फिर है समाजीकरण की प्रक्रिया में शामिल नहीं है तो मूल्यों और विश्वासों का अर्जन है। आनुवांशिक संचरण, तो आनुवांशिक संचरण तो ये हेरिडिटी से रिलेटेड है, सोशलाइजेशन से, यहाँ पर एज सच इसका कोई इंपॉर्टेंट रोल नहीं है। एक संस्कृति की रीति और मानदंडों को सीखना, बिल्कुल देखो समाजीकरण मतलब वहां के रूल्स, वैल्यूज, तौर तरीके, नॉर्म्स, वो सब सीख रहे हैं आप, अपने आप अपने अंदर उसको इंटरनलाइज कर रहे हैं, तो वो बात वहां पर आ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षकों को ये सलाह दी जाती है कि वे अपने शिक्षार्थियों को सामूहिक गतिविधियां, मतलब आप टीम वर्क कराओ, कोलैब करवाओ, कोऑपरेटिंग लर्निंग करवाओ, ये इसमें शामिल करो, क्योंकि सीखने को सुगम बनाने के अतिरिक्त डैश की भी सहायता करती है। तो समाजीकरण की क्यों? क्योंकि लोग आपस में इंटरेक्ट करेंगे तभी तो बहुत अच्छे से सीख पाएंगे। और I hope आप लोग को क्लियर दिख रहा हो। कल एक दो स्टूडेंट्स ने कहा था कि क्लियर नहीं हो रहा है, तो यहाँ पर देखो थोड़ा सा मैंने लाइटिंग को एडजस्ट करने की कोशिश की और I hope आप लोग को आज क्लियर दिख रहा होगा। और आप लोग ना लाइव कमेंट, जो लाइव चैट होती है उसमें कमेंट करके बता दिया कीजिए, ताकि कुछ भी जो मैं इम्प्रूवमेंट अपनी तरफ से कर सकती हूँ मैं पूरी कोशिश करूंगी कि आप लोग को अच्छे से अच्छा कंटेंट प्रोवाइड कराया जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक शिक्षिका अपने शिक्षार्थियों को अनेक तरह की सामूहिक गतिविधियों में व्यस्त रखती है, जैसे समूह चर्चा, समूह परियोजनाएं, भूमिका निर्वाह आदि। तो ये किस चीज में? तो सामाजिक गतिविधि के रूप में ये अधिगम होते हैं। आप समूह चर्चा से ही समझ गए होंगे, समूह चर्चा, परियोजनाएं, प्रोजेक्ट्स वगैरह बनाना या डिस्कशन है, तो ये सब आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, सहयोगी अधिगम में अधिक उम्र के प्रवीण विद्यार्थी छोटे और कम निपुण विद्यार्थी की मदद करते हैं, तो ये किस प्रकार से सही है? गहन प्रतियोगिता, तो प्रतियोगिता कभी भी Child Development में आप ध्यान रखना बहुत अच्छा ऑप्शन नहीं माना जाता।
उच्च नैतिक विकास, समूह में द्वंद्व होता है या उच्च उपलब्धि और आत्मसम्मान होता है। तो जो सहयोगी अधिगम है, जब भी आप ऐसा कुछ काम करते हो या जो आपसे प्रवीण है या उम्र में अधिक है और कम निपुण विद्यार्थियों की अगर मदद कर रहे हैं, यहाँ पर उम्र से मतलब नहीं होता है, बस ये है कि आपको कोई जो आपसे थोड़ा बहुत भी ज्यादा जानता हो वो आपको अगर अच्छे से समझा पा रहा है तो वो एक उच्च उपलब्धि और आत्मसम्मान होता है। तो यहाँ पर किसी भी तरीके से ऐसे नहीं समझना चाहिए। आप ये अपने डेली रूटीन में भी इस चीज को देख सकते हैं कि अगर कोई फ्रेंड है आपका जिसको आपसे ज्यादा आता है तो उससे चीजें ग्रहण करने में, समझने में कोई बुराई नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं कि कोई प्रतियोगिता या कंपटीशन आप उस चीज में जागृत करें। चलिए नेक्स्ट है, समाजीकरण में सम्मिलित है सांस्कृतिक संचरण और डैश। तो विद्रोहियों को निरुत्साहित करना, व्यक्तिक व्यक्तित्व विकास, बिल्कुल इंडिविजुअल पर्सनालिटी को आप डेवलप करोगे वो बहुत अच्छी बात है। ये नहीं कि आप बच्चों को ले, लेबलिंग कर दो कि मतलब आप होशियार हो, आप थोड़े कम होशियार हो या आप बहुत डल हो, इस तरीके से लेबलिंग नहीं करनी चाहिए। ये हमेशा एज अ टीचर आपको भी ध्यान रखना। और Child Development यही सिखाता है कि किस तरीके से एक टीचर को बिहेव करना चाहिए स्टूडेंट्स के साथ। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ जाते हैं कि संस्कृति पर शिक्षा का क्या प्रभाव पड़ता है। संस्कृति की निरंतरता को बनाए रखना, संस्कृति के स्थानांतरण में सहायता करना, संस्कृति का परिष्करण या फिर सब कुछ। संस्कृति पर शिक्षा का प्रभाव तीनों तरीके से पड़ता है। ये क्वेश्चन कल भी आया था, देखिए मैं बार बार वही बोलती हूँ। अब ये आपका दो एग्जाम में यहाँ आ गया, पिछले जब हमने करा था दो एग्जाम में तब पूछा गया था, मतलब एक क्वेश्चन तीन से चार एग्जाम्स में बार बार पूछा जाता है। मध्याह्न भोजन के दौरान उच्च गति के विद्यार्थी निम्न जाति के विद्यार्थियों के साथ एक पंक्ति में भोजन करने से इनकार कर रहे हैं, तो आपको ऐसा, आप ऐसा क्या करेंगे? देखो ये जो होती है ना टर्म्स एंड कंडीशंस वाली बात आ जाती है कि आप अगर ऐसा हुआ तो आप क्या करोगे। तो ये जो Child Development है ना, ये सोचना भी सिखाता है कि एज अ टीचर आप क्या करोगे। पृथक बैठक व्यवस्था करने हेतु सहमत हो जाएँगे तो ऐसे तो वो कभी भी जो बीच में गैप बन गया है दलित और एक अपर सोसाइटी के बीच में, वो तो कभी दूर होगा ही नहीं, वो और बढ़ता चला जाएगा। फिर है आप उच्चाधिकारियों से निर्देश प्राप्त करें, तो निर्देशन प्राप्त करने के लिए ऐसा कुछ जरूरी नहीं, आप विद्यार्थियों के एक साथ बैठकर भोजन करने के लिए सहमत कर लेंगे, आप उस तरीके से उनसे बात करेंगे, चर्चा करेंगे, उनको समझाएँगे और उनको सहमत कर लेंगे। ऐसा नहीं कि आप विद्यालय में मध्याह्न भोजन ही पकाना बंद कर दें। तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। फिर है एक शिक्षक विद्यार्थियों में सामाजिक मूल्यों को विकसित कर सकता है, अनुशासन की अनुभूति को विकसित करके। तो आप हमेशा ध्यान रखना, मैं पहले भी और बहुत बार आपको डिस्कस कर चुकी हूँ कि केवल अनुशासन के बल पर या फिर बोलते ना डंडे के बल पर आप किसी भी बच्चे को बहुत टाइम तक आ, ऐसा बोल सकते हैं कि ना तो आप पढ़वा सकते हैं उससे, ना ही किसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व करवा सकते हैं, ना ही ऐसा कह सकते हैं कि शांत चुप बैठ जाओ बिल्कुल। तो कोई भी काम बहुत लॉन्ग टाइम तक रन नहीं हो सकता।
आदर्श रूप से बर्ताव, बिल्कुल ठीक बात है, आप आदर्श रूप से बर्ताव करेंगे। महान व्यक्तियों के बारे में बोलने से थोड़े टाइम के लिए मोटिवेट होगा, फिर बच्चा वापस जैसा का तैसा हो जाएगा। उन्हें अच्छी कहानियाँ सुन, देखो केवल सुनाना या फिर बोलना ये बहुत ज्यादा लॉन्ग टाइम तक रन नहीं करता है, लेकिन हाँ अगर आप उस तरीके से बिहेव कर रहे हैं तो ये लॉन्ग टाइम तक रन करेगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाजमिति तकनीक का प्रयोग किया जाता है आर्थिक स्तर की जांच में, समाज के सर्वेक्षण में, समाजीकरण की जांच में या फिर सब में? तो समाजीकरण की जांच में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था सामाजिक परंपराओं के हस्तांतरण में सबसे अधिक योगदान प्रदान करती है? तो परिवार। अपनी अपनी जगह सभी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं, लेकिन जो परिवार है वो सबसे अधिक करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा बच्चे की सामाजिक मनोवैज्ञानिक आवश्यकताओं के साथ संबंध नहीं है? नहीं पूछा है, ये जो नहीं वाले ऑप्शन है या जो क्वेश्चन है वो बहुत अच्छे से पढ़ा कीजिए। सामाजिक अनुमोदन अथवा सहायता की आवश्यकता, संवेगात्मक सुरक्षा की आवश्यकता, शरीर से अपशिष्ट पदार्थों का नियमित रूप से बाहर, ये कोई भी यहाँ से लिंक नहीं कर रहा है, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। फिर है बच्चे के समाजीकरण में परिवार की कैसी भूमिका होती है? तो मैंने आपसे कहा था, आपने अगर थ्योरी वाली जो सेशन है वो देखा होगा तो आप इस क्वेश्चन का आंसर बता सकते हैं। तो लाइव चैट में आप लोग बताएंगे तो ज्यादा अच्छा लगेगा। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, बच्चे के समाजीकरण में परिवार कैसी भूमिका निभाता है? तो प्राइमरी एजेंसी के रूप में। प्राइमरी एजेंट्स कौन-कौन होते हैं ये भी आप लाइव चैट में बता सकते हैं। तो सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि विद्यालय और समाजीकरण के बारे में निम्नलिखित में क्या सत्य है? I hope अब आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर दिख रहा होगा। समाजीकरण में विद्यालय की कोई भूमिका नहीं होती तो फिर स्कूल जाते ही क्यों है, अगर ऐसा कुछ है ही नहीं कि कोई विद्यालय का इंपॉर्टेंस ही नहीं है। विद्यालय समाजीकरण का एक महत्वपूर्ण कारक, ये पहले भी क्वेश्चन किया है हमने, कल डिस्कस किया था। अगर आप लोगों ने कल का सेशन देखा है तो आप लोग बहुत अच्छे से इस चीज को समझ रहे हैं कि क्वेश्चन बार बार रिपीट होते तो हैं। समाजीकरण में विद्यालय की बहुत थोड़ी सी भूमिका होती है, ऐसा कुछ नहीं। विद्यालय समाजीकरण का पहला मुख्य कारक नहीं है, तो कौन है पहला मुख्य कारक? परिवार है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी समाजीकरण के गौण वाहक है? मतलब यहाँ पर सेकेंडरी बात हो रही, विद्यालय और पास पड़ोस, विद्यालय और निकटतम परिवार के सदस्य, तो परिवार और निकटतम परिवार के सदस्य मुख्य में आ जाएंगे। तो तीनों ऑप्शन देखो आप, बी, सी और डी। यहाँ पर परिवार के सदस्य, यहाँ पर परिवार परिवार आ गया, तो ये तीनों ऑप्शन कैंसिल हो गए, ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अब देखो यहाँ पर बी भले ही दिया है, मैंने कहा ना देखो बुक है, कोई ना कोई गलती हो जाती है, मिसप्रिंट हो जाता है, लेकिन इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको बिल्कुल ऑथेंटिक आंसर बताने की कोशिश कर रही हूं।
फिर है सामाजिक पैमाने की विधि के अनुसार इसमें से सुपरस्टार अति मानव वह होता है जिसे ज़्यादातर लोगों द्वारा चयन किया जाता है, जिसका विविध जोड़ों द्वारा चयन किया जाता है, दोनों तो ज़्यादातर लोगों द्वारा चयन किया जाएगा, वो हो जाएगा तो ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। खेल कूद के ज़रिए बच्चों में किस प्रकार का विकास संभव है? परस्पर सम्मान की भावना, सहयोग, सामंजस्य, सामाजिक गुण या फिर सभी तो सभी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, बच्चों के समाजीकरण करने की दो विधियों में एक स्नेह परक सजा और दूसरा क्या है? तो उद्देश्य परक सजा सम्मिलित है। ये देखो अब भाई MPTET में इस तरीके से क्वेश्चंस आते हैं, आपको पता चल रहा होगा। ये दोनों ही क्वेश्चन आपके MPTET में पूछे गए। मैंने इसीलिए इस बुक को सजेस्ट किया था कि आप लोग ना इस बुक से अगर आप लोगों को परचेज नहीं करना है, जितना मैं आप लोगों को करवा सकती हूँ उतना मेरा पूरी कोशिश रहेगी और कि आप लोगों को ये चीजें मिल सकें, इजीली प्रोवाइड हो जाएं आप लोगों को। सामाजिक अधिगम आरंभ होता है अलगाव से, भीड़ से, संपर्क से। बिल्कुल समाजीकरण मतलब यहाँ पर संपर्क वाली बात आ जाएगी। फिर है समाजीकरण वह प्रक्रिया जिसे बच्चे व वयस्क सीखते हैं, तो सभी से सीखेंगे, परिवार से, विद्यालय से, आस पड़ोस भी होता है तो वहां से भी, श्रेष्ठ जनों से, तो सबसे सीखते हैं। फिर है निम्न में से कौन सा विद्यालय का मुख्य कार्य नहीं है, हरियाणा टेट का है, तो आप ये थोड़ा सा ये भी देख लिया कीजिए कि भाई कहाँ का है। अगर आप लोग और भी अदर स्टेट के एग्जाम्स देने के लिए इच्छुक हैं तो थोड़ा सा ये देखते चलिए चलिए कीजिए। तो मुख्य कारक, मुख्य कार्य नहीं है, विद्यालय हमारी सांस्कृतिक विरासत को संरक्षित और प्रेक्षित करता है, तो ये तो ठीक है। सांस्कृतिक परिवर्तन के लिए एक यंत्र का काम करता है। देखते हैं अभी इसको हम क्वेश्चन मार्क लगा देते हैं, जैसे हमको इस क्वेश्चन का आंसर नहीं आ रहा तो अब हम कैसे एनालिसिस करेंगे। संपूर्ण बालक को उसके उच्चतम स्तर तक विकसित करता है, ठीक है। जातिवाद के कारण विद्यालय में बुरी भावना का विकास होता है, तो ये तो बिल्कुल ही गलत है, तो डी ऑप्शन बिल्कुल हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि निम्न में से किसको विद्यालय के समाजीकरण की विशिष्ट अवस्था माना जाता है, तो बाल्य अवस्था, क्योंकि दो से बारह वर्ष तक की होती है और इसमें आपका प्राइमरी जो स्कूलिंग होती है फिर एलिमेंट्री स्टार्ट हो जाती है प्राइमरी होने के बाद। बालक का समाजीकरण किससे संबंधित नहीं है, तो आधारभूत मूल्यों को परिवर्तित करने से वह प्रक्रिया जो तुरंत हो जाए, तो समाजीकरण बिल्कुल तुरंत तो नहीं होगा, आप लोगों से घुलोगे मिलोगे, आपस में चर्चा करोगे, बातचीत करोगे, उसके बाद ही समाजीकरण स्थापित होता है। औपचारिक तथ्यों को प्रदर्शित करना, आदर्श आकांक्षाओं को गंभीरता से लेना, ये सभी है एक्सेप्ट बी, तो बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। आज के लिए सेकंड लास्ट, निम्नलिखित में से अधिगम संबंधी कौन सा कथन सही नहीं है, तो उचित वातावरण चाहिए, परिपक्वता का इससे कोई संबंध नहीं है। तो ऐसा नहीं है कि समाजीकरण का या अधिगम का या किसी भी और चीज का परिपक्वता से कोई संबंध नहीं होता, इवन डेवलपमेंट का भी होता है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा क्योंकि क्वेश्चन नहीं पूछा गया था। आज के लिए लास्ट, निम्नलिखित में से कौन सा बच्चे के समाजीकरण या सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाला व्यक्तिगत कारक नहीं है। तो मित्र मंडली, स्वास्थ्य, बुद्धि, संवेग, स्वास्थ्य खुद का है, बुद्धि खुद की है, संवेग, इमोशंस खुद के हैं, लेकिन मित्र मंडली बाहरी है। तो गाइज यहाँ पर हमने आज के क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए। यहाँ पर देखो अब ये एग्जाम पॉइंट आ गया, इसको हम कल डिस्कस करेंगे। इस बुक से हम लोग क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं। I hope आप लोगों को सेशन पसंद आया हो। पसंद आया तो आप ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना, because of network issue हो सकता है वीडियो कभी डिले हो जाती है। तो वैसे तो मैं टेलीग्राम पर शेयर करती हूँ कि आप लोगों का सेशन पांच मिनट में स्टार्ट हो रहा है या दस मिनट में स्टार्ट हो रहा है, लेकिन फिर भी आप लोग ना बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना, उससे क्या है नोटिफिकेशन मिल जाता है वीडियो का। तो आज के सेशन के लिए इतना ही, हम फिर नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे। Thanks for watching this video.